एल्बम डिजाइन ऑप्शन के अंदर यहाँ पर सेव एज ऑटो psd का एक बटन दिया हुआ है, जिसकी सहायता से आप किसी भी psd को, अपने खुद के psd को या फिर मार्केट के psd को ऑटो psd में कन्वर्ट कर सकते हैं। ऑटो psd कैसे काम करता है मैं आपको बताता हूँ और उसके बाद फिर मैं आपको बताऊँगा कि किसी भी psd को ऑटो psd में कैसे कन्वर्ट करना है। मैंने ओपन इमेज बटन पे क्लिक किया और यहाँ पर से मैंने चार इमेज ओपन कर लूँगा या फिर पांच इमेज, आपके ऊपर डिपेंड करता है, चार पाँच आठ दस जितना भी आप ओपन करना चाहें कर सकते हैं। मैंने चार इमेज ओपन किया और यहाँ पर बटन दिया हुआ है सर्च ऑटो psd। मैं जैसे ही इस बटन पे क्लिक करूँगा ये बॉक्स ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप कीबोर्ड से कंट्रोल वी बटन दबाएंगे तो यहाँ पर लिखा हुआ आ जाएगा zero V four H frame, मतलब आपने चार हॉरिजॉन्टल फ़ोटो ओपन किया है फोटोशॉप में, तो यहाँ पर आ जाएगा फोर एच, मतलब फोर हॉरिजॉन्टल फ़ोटो के हिसाब से मुझे टेम्पलेट चाहिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं टेम्पलेट शो हो रहे हैं। आप किसी भी टेम्पलेट को सेलेक्ट कीजिए और यहाँ पर select auto frame, fill photo from Photoshop. तो जितना भी फ़ोटो आपने सेलेक्ट किया है वो फ्रेम्स में जाके फिल होते जाएंगे, रिसाइज होते जाएंगे। ये देखिए, इसे मैं कर देता हूँ क्लोज। मैंने ओपन इमेज बटन पे दोबारा क्लिक किया, यहाँ पर से मैं इतने फ़ोटो ले लेता हूँ, इतना ले लिया मैंने। ओके, मैं जैसे ही सर्च ऑटो psd बटन पे क्लिक करूँगा, यहाँ पर कीबोर्ड से कंट्रोल वी बटन दबाऊंगा तो ऐसे टेम्पलेट शो होंगे जैसे हमने इमेजेस ओपन किया है। हमने जो इमेज ओपन किया है उसमें यहाँ पर आप देखिए फोर वी टू एच, मतलब चार वर्टिकल और दो हॉरिजॉन्टल फोटो हमने ओपन किया है। तो ऐसे टेम्पलेट्स यहाँ पर शो हो रहे हैं जिसमें चार वर्टिकल और दो हॉरिजॉन्टल फ्रेम है। और इन टेम्पलेट्स का नाम भी आप देखिए four V two H, four V two H इस टाइप से, मतलब जितने आप इमेज ओपन करेंगे उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर टेम्पलेट शो होंगे और उनका नाम भी वैसा ही होगा। तो ये जो टेम्पलेट शो हो रहे हैं, ऐसे टेम्पलेट्स हम कैसे डिज़ाइन कर सकते हैं या फिर मार्केट के दूसरे psd टेम्पलेट्स को हम लोग कैसे ऐसा बना सकते हैं कि ये ऑटोमेटिक यहाँ पर शो हों। तो मैं आपको दिखाता हूँ। मैं सारे फोटोग्राफ्स को फ़िलहाल क्लोज कर देता हूँ, क्लोज ऑल। सबसे पहले मैं आपको मैनुअली एक पेज क्रिएट करके बताता हूँ और उसको ऑटो psd में कन्वर्ट करके बताता हूँ। तो मैंने यहाँ पर से एक बारह छत्तीस का एक न्यू पेज ले लिया है। यहाँ पर से मैं फ्रेम्स बना लेता हूँ। चलिए, मैंने यहाँ पर से फ्रेम जनरेटर की सहायता से चार फ्रेम बना लिया। क्रिएट फ्रेम, चार फ्रेम बना लिया मैंने। अब यहाँ पर मैंने एरिया और सेलेक्ट किया और यहाँ पर तीन वर्टिकल फ्रेम बना लूँगा। फ्रेम जनरेटर, तीन वर्टिकल फ्रेम्स, क्रिएट फ्रेम्स। यहाँ पर देखिए तीन वर्टिकल फ्रेम बन गई है। मैं यहाँ पर से कोई बैकग्राउंड अप्लाई कर देता हूँ इसमें, कोई सा भी बैकग्राउंड मैंने इसमें अप्लाई कर दिया। अगर मुझे स्ट्रोक स्ट्रोक कुछ देना है तो स्ट्रोक भी दे दूंगा। जैसे मैंने यहाँ पर से स्ट्रोक बटन पे क्लिक किया, ओके।
रिपीट स्ट्रोक, और वो स्ट्रोक सब में रिपीट हो गया है। तो यहाँ पर आप देखिए, इस डॉक्यूमेंट का नाम देखिए बारह छत्तीस लिखा हुआ है और यहाँ पर कितने फ्रेम्स हैं टोटल, यहाँ पर चार पाँच छः सात, सात फ्रेम्स हैं, जिसमें से तीन वर्टिकल हैं और चार हॉरिजॉन्टल हैं। तो मैं सभी फ्रेम्स को सेलेक्ट करूँगा और यहाँ पर save as auto PSD button पे क्लिक करूँगा तो ये ऑटोमेटिक ऑटो psd में कन्वर्ट होके आउटपुट फोल्डर में सेव हो जाएगा। यहाँ पर आप देखिए ओपन टेम्पलेट, टेम्पलेट का ये जो फोल्डर है उसमें ये देखिए three V four H frame नाम से यहाँ पर सेव हो गया है। मतलब इसमें तीन वर्टिकल हैं और चार हॉरिजॉन्टल फ्रेम्स हैं। तो अगले बार से मैं अगर तीन वर्टिकल फ़ोटो और चार हॉरिजॉन्टल फ़ोटो फोटोशॉप में ओपन करूँगा और सर्च ऑटो psd बटन पे क्लिक करूँगा तो ये psd भी हमें शो करेगा। ओके, जैसे यहाँ पर देखिए इन चारों को मैंने डिलीट कर दिया और इन तीन को मैंने यहाँ पर फिर से रिपीट किया। ओके, मान लेते हैं ये एक टेम्पलेट है। मैं सभी फ्रेम्स को सेलेक्ट करूँगा, save as auto PSD button पे क्लिक करूँगा तो आपके आउटपुट फोल्डर में ये ऑटो psd में कन्वर्ट होके सेव हो जाएगा। ये देखिए, और इसका नाम आ गया है six V zero H frame, मतलब इस टेम्पलेट में छः वर्टिकल फ्रेम है। तो चलिए मैं यहाँ पर से आपको छः वर्टिकल फ़ोटो ओपन करता हूँ। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। ओके, मैंने छः फ़ोटो ओपन कर लिया है, सारे के सारे वर्टिकल हैं। मैं यहाँ पर सर्च ऑटो psd बटन पे क्लिक करता हूँ और कीबोर्ड से कंट्रोल वी प्रेस करता हूँ तो आप देखिए वो टेम्पलेट आ रहा है जिसमें छः वर्टिकल फ्रेम्स हैं। तो इसे मैं ओपन कर लूँगा। Search select auto frame, fill photo from Photoshop. तो सभी फोटोग्राफ्स उन फ्रेम्स में जाके फिल हो जाएगी, रिसाइज हो जाएगी। मतलब आप जितना भी फोटो ओपन करेंगे उसके हिसाब से सर्च ऑटो psd बटन आपको टेम्पलेट शो करता है। कौन से टेम्पलेट शो करता है? ऑटो टेम्पलेट्स। और आप ऑटो टेम्पलेट्स कैसे बना सकते हैं? किसी भी टेम्पलेट में बस आप फ्रेम्स वाली लेयर को सेलेक्ट कीजिए और save as auto PSD button पे क्लिक कीजिए तो वो ऑटो psd में कन्वर्ट हो जाएगा, उसका नाम भी चेंज हो जाएगा। ओके, जैसे ये देखिए मैं ओपन टेम्पलेट में जाता हूँ। अभी यहाँ पर से कोई एक टेम्पलेट ओपन कर लेता हूँ। जैसे ये टेम्पलेट मैंने ओपन कर लिया, इसका नाम आप देखिए फोर psd है, ये ऑटो psd नहीं है। तो मैं क्या करूँगा, सभी फ्रेम वाली लेयर को सेलेक्ट करूँगा, शिफ्ट बटन दबाए रखते हुए सेव एज ऑटो psd इस बटन पर मैं क्लिक करूँगा तो वो ऑटोमेटिक आउटपुट फोल्डर में ये देखिए one V nine H frame, मतलब एक वर्टिकल और नाइन हॉरिजॉन्टल फ्रेम्स हैं इस टेम्पलेट में। तो अगली बार से अगर मैं फ़ोटोशॉप में एक वर्टिकल और नाइन हॉरिजॉन्टल फ़ोटो ओपन करूँगा और सर्च ऑटो psd बटन पे क्लिक करूँगा तो ये psd भी हमें सर्च में शो होगा। यहाँ पर आप देखिए एक टेम्पलेट मैंने ओपन किया है, इसका नाम है ए बी सी। मैं इसके सभी फ्रेम्स को सेलेक्ट करता हूँ, सेव एज ऑटो psd। ये देखिए आउटपुट फोल्डर में ये सेव हो गया है वन we five H के नाम से, मतलब एक वर्टिकल और पांच हॉरिजॉन्टल फ्रेम है इस टेम्पलेट में। तो अगली बार से अगर आप फोटोशॉप में एक वर्टिकल और पांच हॉरिजॉन्टल फ़ोटो ओपन करते हैं और सर्च ऑटो psd बटन पे क्लिक करते हैं तो आपको ये टेम्पलेट भी शो होगा। तो अभी हमने देखा कि किस तरीके से हम लोग अपने खुद के psd को ऑटो psd में कन्वर्ट कर सकते हैं और सर्च ऑटो psd बटन की सहायता से उसे सर्च कर सकते हैं।